किसान को बर्बाद करने वाली सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। ढोंगी सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। पाखंडी सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। आवाज दो, आवाज दो। एक तरफ तो माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल जी किसानों की आय दुगनी करने की बात कहते हैं, किसानों का भला करने की बात कहते हैं और दूसरी तरफ उनकी उपजाऊ भूमि को उजाड़ करके उनको बर्बाद किया जा रहा है।
देश के किसानों की आय दो गुना करने का लक्ष्य लेकर के आगे बढ़ना है।
HARYANA सरकार हो बर्बाद, हो बर्बाद, हो बर्बाद। हमारे जनप्रतिनिधि मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। अखिल भारतीय किसान सभा के आह्वान पर जिला MAHENDRAGARH के किसान अपनी मुआवजा राशि बढ़वाने के लिए पिछले 50 दिन से आंदोलन के रास्ते पर हैं। हमारे जिले में तीन national highway, national highway 11, national highway 148 B तथा national highway एक सौ बावन डी तथा 5 बाईपासों का निर्माण किया जा रहा है, जिसमें जिले के किसानों की लगभग 1000 एकड़ उपजाऊ भूमि चली गई है। जिला प्रशासन ने जो किसानों के कलेक्टर रेट तय किए हैं वो 17 लाख से लेकर के 1 करोड़ बहत्तर लाख रुपए तक निर्धारित किया है। 17 लाख से 52 लाख के बीच में किसानों की बहुत ज़्यादा ज़मीन चली गई। 5 या 7% ही किसान ऐसे हैं जिनकी national highway 11 और 148 बी पर भूमि पड़ती है, उनके रेट 1 करोड़ बहत्तर लाख हैं। बाकी सभी किसानों के बहुत ही न्यूनतम मूल्य पर जमीन लेकर किसानों के साथ अन्याय किया जा रहा है।
ये किसान भाई जब ज़मीन खरीदता है तो एक, एक कनाल की कीमत हमसे 20 और 30 लाख रुपया लिया जाता है, लेकिन हमारी ज़मीन की कीमत एक कनाल की सिर्फ 5 लाख रुपए दे रहे हैं।
सरकार कहती है भाई सबको एक साथ लेकर चलेंगे, समान विकास करेंगे, किसान जमींदार को आगे रखेंगे और आगे इस तरीके से रख रहे हैं। एक तरफ तो एक करोड़ तिहत्तर लाख का मुआवजा दे रहे हैं एक एकड़ में, और हमारे गांव की ज़मीन का सत्रह लाख का मुआवजा, हमारे साथ वाली ज़मीन का एक करोड़ तैंतीस लाख दे रहे हैं। तो ये सरकार की नीतियाँ सबको साथ लेने का ये काम कर रही। वही तो रोड हमारी ज़मीन में बनेगा सत्रह लाख वाली में, और वही रोड एक करोड़ तिहत्तर लाख वाली में बनेगा।
किसान संघर्ष समिति यहाँ जिला MAHENDRAGARH के हेडक्वार्टर नारनौल के अंदर पिछले 50 दिन से अनशन पर बैठी है और अपनी जायज़ मांगों को लेकर के हम हर एक हमारे यहाँ तीन प्रतिनिधि हैं, उनके पास हम ढोल नगाड़ों के साथ गए और उन्होंने हमारे को सिर्फ आज झूठा आश्वासन दिया, लेकिन हमारी आज तक कोई भी बात उन्होंने ऊपर नहीं तो पहुंचाई और नहीं हमें ऐसा कोई तसल्ली बख्श जवाब दिया जिसके साथ हम अपना आगे की कार्रवाई ख़त्म कर सकें।
<clears throat> सरकार ने हरी भूमि नाम से एक अखबार आता है, उसके अंदर सरकार ने इसका बारे में जानकारी भेजी थी, नोटिस भेजा था। अखबार वो सभी किसान सभी लोग मंगाते नहीं हैं, सभी को जानकारी उसके बारे में नहीं थी। <clears throat> जब पता चला तो हम इसके बाद यहाँ सरकार के पास इसके बारे में इंक्वायरी करने के लिए आए तो सरकार ने ये कहा कि भाई हमने तो नोटिस भेज दिए हैं, अब कुछ भी नहीं होने वाला है। अपना 2013 में केंद्र सरकार ने एक कानून बनाया था, भूमि अधिग्रहण कानून, उसमें ये निर्देश दिया गया था <clears throat> कि जब, जब तक 80% किसान उस भूमि को देने के लिए यस नहीं करें तो उनकी भूमि एक्वायर नहीं की जाएगी। तो हमें सूचना नहीं दी गई, हमें कोई जानकारी नहीं थी, उसके बावजूद भी ज़बरदस्ती हमारी भूमि का अधिग्रहण किया जा रहा है। और उस 2013 के अधिनियम के तहत ये लिखा हुआ है कि सरकार जो भूमि अधिग्रहण करेगी तो कलेक्टर रेट से 4 गुना ज़्यादा राशि जो है वो किसानों को दे जाएगी उसके बदले में। हाँ, मार्केट रेट से या जो कलेक्टर रेट है उनसे 4 गुना अधिक भूमि दी जाए, वो पैसा दिया जाएगा। लेकिन वो भी हमारी सुनवाई नहीं हो रही है।
हम 50 दिन से लगातार धरना और प्रदर्शनों में लगे हुए हैं और जो हमारी खेती है वो उजड़ने के कगार पे है। हमारे पे दोहरी मार पड़ी हुई है। अगर सरकार हमें जायज़ मुआवजा दे देती तो ना तो हमारी खेती उजड़ती और ना हम यहाँ बैठने पे मजबूर होते हैं। हम सुबह से शाम तक काम करते हैं, जब हम बच्चों को पढ़ा लिखा पाते हैं और उनका पेट भर सकते हैं। जब हम यहाँ आके बैठ गए, हमारे बच्चे, हमारे पशु सब मतलब भूखे मरने पे लाचार खड़े हैं, सारे दिन चक्कर गान काटते हैं।
ये सरकार हमारे साथ दोगला व्यवहार कर रही है। हम विकास के खिलाफ नहीं हैं, विकास करो, लेकिन हमें बर्बाद करके ना करे। झाड़ली में वो प्लांट लगा था, थर्मल प्लांट लगा था, उसमें गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा मुआवजा दिया है और तीस साल तक तीस तीस हज़ार रुपये एकड़ के हिसाब से देने करे हैं और प्रत्येक परिवार के जिनकी ज़मीन गए एक सदस्य को नौकरी दी है तो हमें भी नौकरी दी जाए, एक सदस्य को नौकरी दी जाए, सब परिवार जिनकी ज़मीन जाए उनको नौकरी दी जाए और हमें भी एक करोड़ बहत्तर लाख रुपया हर एक किसान को एक एकड़ के हिसाब से दिया जाए, तभी हमारा आंदोलन सफल होगा, न तभी हमारा आंदोलन खत्म होगा, नहीं तो हम आंदोलन करेंगे और सरकारी चूल्हे हिला देंगे।
ये जो भूमि अधिग्रहण के खिलाफ धरने चले हुए, नारनौल है, दादरी में है दो जगह, और वो छः छः महीने से भी ऊपर हो गए। यहाँ रोहतक में खरखड़ा में चला हुआ है और किला जफरगढ़ में चला हुआ है, बड़ी बड़ी रैली भी कर ली और सरकार किसान की सुनाई नहीं कर रही, बिल्कुल रोड पे है, आगे के सरकार के प्रतिनिधि निकल जाते हैं। ये बड़ा जो अन्याय है किसानों के साथ, भूमि अधिग्रहण के बहाने से जो लुटाई हो रही है, सदमे में कई किसान जिनकी ज़मीन चली गई, रोजगार बचा नहीं, उनकी मौत भी हुई है, जो कि एक एक हफ्ता बाद उनके जो है डेड बॉडी रखी गई है आंदोलन में और बाद में दाग दिया गया है। तो ये बड़ा खतरा है कि किसानी ने जिस किस्म की जो भूमि अधिग्रहण की नीतियाँ आ रही हैं, ये किसान मारो नीतियाँ हैं।
2013 का जो भूमि अधिग्रहण कानून में पार्लियामेंट में किसान आंदोलन ने लड़ाई लड़के जो चीज़ें मनवाई थी, उसके प्रावधान ठीक से लागू नहीं किए जा रहे, उसके अनुरूप जो है वो ज़मीन की कीमतें नहीं मिल रही हैं, जिसकी वजह से अब आप देखने लगे तो अलग-अलग जगहों के ऊपर दादरी है, नारनौल है, या किला जफरगढ़ है, इससे आगे जाएंगे तो आप दूसरे और तीसरे, पूरा का पूरा हाईवे जो बनना है उसके ऊपर गांव के लोग धरनों के ऊपर बैठे हैं कई कई महीने से। कोई सरकार की तरफ से इतनी संवेदनहीनता है कि किसी ने आके नहीं पूछा कि भी तुम्हारी क्या दिक्कतें हैं और कैसे बात।
देखो ऐसा है, यदि हमारी बात को सरकार नहीं मानती है तो आने वाले समय में विधानसभा चुनाव है अक्टूबर में, और MAHENDRAGARH का किसान नहीं, पूरे HARYANA का नांगल चौधरी से लेकर के चंडीगढ़ तक का किसान सब एक होगा और हम सब एकजुट रहेंगे।